दोस्तों, जो लेटेस्ट अपडेट है वो ई टीवी बिहार के न्यूज़ आर्टिकल से मैं आपको दे रहा हूँ। और आप देख सकते हैं कि ये आज का ही न्यूज़ का अपडेट है। तो मेरे चैनल पे आपको सबसे पहले और सबसे अपडेटेड न्यूज़ आर्टिकल मिलती है और किसी भी चैनल पे आपको इतना तेज़ नहीं मिलेगा कोई भी अपडेट। तो Bhartiya Rail Yatri सदैव से तत्पर रहा है, आगे भी तत्पर रहेगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। आपको बस क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। बाकी चैनल पे आपको तरह तरह का बेफालतू कंटेंट देखने को मिलेगा। फेक खबर लोग बना लेते हैं खुद से कि ये ट्रेनें चलेगी, वो ट्रेनें चलेगी, ऐसे हो सकता है, वैसे हो सकता है, मन में ही ख्याली पुलाव बना लेते हैं। लेकिन मेरे चैनल पे आपको केवल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दिया जाता है और सबसे तेज़ और सबसे लेटेस्ट जो अपडेट होता है वो आपको दिया जाता है। तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, बारह साल बाद भी शुरू नहीं हो पाया फारबिसगंज सहरसा रेल परिचालन, स्थानीय लोगों में आक्रोश। देखते हैं यहाँ पे जो है क्या अपडेट है। यहाँ पे एक वीडियो भी है, इस वीडियो को हम पूरा नहीं चलाएंगे, थोड़ा सा चलाएंगे। देखते हैं कि इस वीडियो में क्या बताया गया है।
बना हुआ स्टेशन टूट गया, आराम से कह सकते हैं क्या बना हुआ प्लेटफार्म टूट रहा है, देखिए जंगल हो रहा है। अभी आप लोग
में आप किसी से व्यापारी से पूछेंगे कि आज वो कहाँ से कहाँ रहते और आज कहाँ पे हैं।
हंड्रेड परसेंट राजनीतिक कारण है, क्योंकि अगर राजनीतिक कारण नहीं होती तो पंद्रह साल से saharsa forbesganj बंद नहीं होता रेलवे लाइन। 2008 में कुशदा, क्या कुशवाहा चौरासी के कारण saharsa forbesganj बंद हुई थी। 2012 से नरपतगंज पहले ट्रेन चलती थी फारबिसगंज नरपतगंज, 2012 में मेगा ब्लॉक लिया गया और 2012 के बाद लगभग तेरह बारह तेरह साल हो गई है। और अगर राजनीतिकरण नहीं होती तो तेरह साल में आपको मालूम है कि मेगा ब्लॉक खत्म हो जाता है। पूरे भारत के इतिहास में आपको ये सबसे लंबा मेगा ब्लॉक होगा। हमको नहीं लगता है कि रेलवे प्रशासन के इतिहास में या पूरे भारत के वर्ल्ड में तेरह साल या पंद्रह साल का मेगा ब्लॉक हुआ होगा। दो से ढाई साल का मेगा ब्लॉक होता है।
काफी दिन से लगे हुए हैं।
हाँ। ये तो अभी फेस्टिवल पीरियड में जो है उन लिए है, लेकिन अगर सहरसा रेलखंड की बात अगर चालू कराने की हो तो वो नहीं करा पाए हैं। सहरसा के लोग और अररिया जिला में फारबिसगंज जो बनी है इधर की बात कर लें तो सिर्फ दो ही ट्रेन परिचालन बड़े शहर के लिए हुई, एक जो कलकत्ता के लिए और एक दिल्ली के लिए, जो माननीय लालू प्रसाद यादव जी जब रेल मंत्री थे और मरहूम तस्लीम साहब जब यहाँ पे सांसद थे, उसके बाद कोई भी बड़े शहरों।
वहाँ के पार्लियामेंट को कटिहार के नाम से नहीं, तारिक अनवर के नाम से लोग जानता है। गनी खान जी को।
तो दोस्तों आपने देखा, अब हम आपको पढ़ करके भी यहाँ पे बता देते हैं कि क्या अपडेट यहाँ पे देखने को मिला है। बिहार के अररिया फारबिसगंज सहरसा रेल खंड आमान परिवर्तन का कार्य 12 साल बाद भी पूरा नहीं होने से स्थानीय लोगों में आक्रोश है। इसे लेकर स्थानीय लोगों ने कई बार आंदोलन के साथ भूख हड़ताल तक किया और अपने मांगों को लेकर भारत सरकार के रेल मंत्री तक से निवेदन किया है। वहीं इतने आंदोलन और रेल विभाग के वरीय अधिकारियों के निरीक्षण के बाद भी ये रेल लाइन चालू नहीं हो पाया। दोस्तों यहाँ पे आगे लिखा है, बता दें कि बड़ी लाइन निर्माण को लेकर रेलवे ने 20 जनवरी 2012 को मेगा ब्लॉक लिया गया था, जिसके बाद आमान परिवर्तन का काम पूरा होने के बाद रेल सुरक्षा आयुक्त ने भी ट्रेन परिचालन शुरू करने को लेकर 9 महीने पहले, पहले हरी झंडी दे दी थी, जिसके बाद रेलवे बोर्ड से ट्रेनों के परिचालन को लेकर दो जोड़ी ट्रेनों की घोषणा समय सारणी के साथ की गई। बावजूद इसके ट्रेन का परिचालन शुरू नहीं होने से सीमावर्ती क्षेत्र के लोगों में आक्रोश पनपता जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे जो अपडेट है वो भी लिखा है, कई कोई इसे सियासी भेंट चढ़ाने की बात कर रहा है तो कोई रेल विभाग की लेट लतीफ़ी बता रहा है। फारबिसगंज रेलवे स्टेशन पर राजनीतिक दल से जुड़े लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी और कहा कि फारबिसगंज सहरसा रेल को जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए। कई लोगों ने बताया कि आज से कई वर्ष पहले जब saharsa forbesganj rail line चालू हुआ था तो व्यापार काफ़ी अच्छा चल रहा था। आज इस लाइन के बंद होने से यहाँ का व्यापार काफ़ी प्रभावित हुआ है, इसलिए इस रेल इसे जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए। दोस्तों आगे भी यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, व्यावसायिक व्यावसायिक दृष्टिकोण से फारबिसगंज सीमांचल का सबसे बड़ा बाजार था। जब इस रूट पर रेल चला करती थी तो फुट फुटकर विक्रेताओं के साथ सब्जी विक्रेताओं के लिए फारबिसगंज बाजार आना जाना आसान होता था। मेगा ब्लॉक से पहले भी 2008 में इस रेलखंड में बाढ़ ने भारी तबाही मचाई थी। सभी रेल पटरियां बाढ़ के कारण ध्वस्त हो गई। इसके बावजूद लाइन को दुरुस्त कर फारबिसगंज ने नरपतगंज तक रेल लाइन को चालू कर लिया गया था। वहीं 2012 के मेगा ब्लॉक के बाद आज तक रेल का परिचालन शुरू नहीं होना रेल विभाग की लेट लतीफ़ी को दर्शाता है। ये ई टीवी का न्यूज़ आर्टिकल है, जो अपडेट था वो मैंने आपको दिया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत ज़्यादा पसंद आया हो तो सीमांचल वासियों के साथ इस वीडियो को आप साझा कर सकते हैं। सहरसा या फारबिसगंज से जो भी लोग इस वीडियो को देखने के लिए उत्सुक है उनके साथ आप इस वीडियो को साझा कर सकते हैं। आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं, दरअसल यह रेल लाइन पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है और इस रेलवे लाइन पर रेलवे को एक ट्रेन ज़रूर से ज़रूर देना चाहिए था, लेकिन ये रेलवे की लापरवाही कहें या फिर ये कहें कि नज़रअंदाज किया जा रहा है, क्या कारण है आगे हम लोग देखेंगे। दोस्तों, जो रेलवे लाइन है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है फारबिसगंज, और फारबिसगंज से जब आप पश्चिम के दिशा में बढ़े तो ललितग्राम होते हुए, प्रतापगढ़ होते हुए, सरायगढ़ होते हुए, फिर सुपौल होते हुए यहाँ पे सहरसा जंक्शन आपको देखने को मिल रहा है। और आज इसी रेलवे लाइन पर हम लोग बात करेंगे कि आखिर इस रेल लाइन पर क्यों नई ट्रेन का परिचालन नहीं किया जा रहा है। बारह तेरह वर्ष बीत गए, लेकिन आज भी इस रेल रूट पर कोई भी ट्रेन अभी तक नहीं चल पाई है। दोस्तों, फारबिसगंज भी बिहार में है और सहरसा भी बिहार में है। फारबिसगंज से आगे बढ़ने पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ललित ग्राम नाम का एक स्टेशन है। यहाँ पे ट्रेन को रिवर्स करना पड़ता है। ट्रेन यहाँ पे आती है फारबिसगंज साइड से और सहरसा की ओर जाना चाहती है, सुपौल की ओर, तो इंजन को रिवर्स करना पड़ेगा। शायद इसी कारण से रेलवे देरी कर रही है या फिर जो भी कारण हो। उसके बाद ट्रेनें सरायगढ़ जंक्शन आती है। यहाँ पे सरायगढ़ जंक्शन आप देख सकते हैं और सरायगढ़ जंक्शन से ट्रेनें यहाँ पे सुपौल आती है और सुपौल से फिर ट्रेन सहरसा को आ जाती है। ये रहा सहरसा जंक्शन। तो सहरसा फारबिसगंज एक ट्रैक होना चाहिए था, एक रेल लाइन होनी चाहिए थी। और सहरसा से सुपौल होते हुए, अररिया होते हुए भी एक आप फारबिसगंज को जा सकते हैं। आप सहरसा से सुपौल आएंगे, सुपौल से फिर आप इस रेल माध्यम से आप अररिया कोर्ट को आ सकते हैं। और अररिया कोर्ट को जब आप आएंगे तो अररिया कोर्ट से फिर आप अररिया होते हुए ये आप देख सकते हैं फारबिसगंज जंक्शन आ सकते हैं। तो दो रूट हैं फारबिसगंज फारबिसगंज से सहरसा आने के लिए। आइए अब हम लोग जो लेटेस्ट अपडेट है वो देख लेते हैं।